Hello and welcome back to my YouTube channel. Hope you're all doing well. तो देखो आज हम Himachal के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। अगर आप ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, लाइक सेक्रेटरीट क्लर्क हो गया, एनटी हो गया, सब इंस्पेक्टर हो गया, इन जैसे एग्जाम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तब ये क्वेश्चंस आपके लेवल के हैं और आपके आने वाले एग्जाम्स में डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। देखो इससे पहले हम पार्ट थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस वीडियोज़ ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ Himachal के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर Himachal क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर थर्टी एट को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो क्वेश्चन नंबर हमारा वन फिफ्टी नाइन है, what is the maximum altitude of inner Himalayas. तो आंतरिक हिमालय की अधिकतम ऊंचाई कितनी है? अब देखो यहाँ पर इनर हिमालयाज़ की बात की गई है। अब सबसे पहले आपको यहाँ पर पता होना चाहिए जो हमारा Himachal Pradesh है, तो Himachal Pradesh को टोटल चार जियोग्राफिकल रीजन्स में बांटा गया है। तो उन चार जियोग्राफिकल रीजन्स में से एक आता है इनर हिमालयाज़ यानी कि आंतरिक हिमालय। तो आंतरिक हिमालय की जो हाइट होती है वो कितनी होती है ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। तो जो आंतरिक हिमा-, हिमालय होता है उनकी उसकी हाइट होती है तीन हज़ार मीटर से लेकर के सात हज़ार मीटर या फिर उससे ऊपर। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा option D four thousand five hundred metre. Option D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पैंतालीस सौ मीटर जो है तो इनर हिमालय की हाइट होती है। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि तो Himachal Pradesh में टोटल चार, Himachal Pradesh को टोटल चार जियोग्राफिकल रीजन्स में बांटा गया है। तो उन चार जियोग्राफिकल रीजन्स के आपको यहाँ पर नाम पता होने चाहिए। तो देखो उनमें सबसे पहले आ जाता है आउटर हिमालयाज यानी कि बाहरी हिमालय, उसके बाद आ जाता है लेसर हिमालय जिसको लघु हिमालय कहा जाता है, उसके बाद आ जाता है ग्रेटर हिमालय जिसको बृहद हिमालय कहा जाता है, और सबसे लास्ट में आता है इनर हिमालय या फिर ट्रांस हिमालय। ओके, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो जिस यहाँ पर मैंने बात की आउटर हिमालय की, तो आउटर हिमालय से भी जैसे क्वेश्चन से पूछा जा सकता है। अब देखो यहाँ पर जैसे इनर हिमालय का पूछा गया है, इनर हिमालय की हाइट पूछी गई है, वैसे ही आपसे आउटर हिमालय की पूछी जा सकती है, लेसर हिमालय की पूछी जा सकती है, ग्रे-, ग्रेटर हिमालय की पूछी जा सकती है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पर क्लियर होने चाहिए। तो देखो सबसे पहले हम बात करेंगे आउटर हिमालय की यानी कि बाहरी हिमालय की। तो बाहरी हिमालय में देखो हमारी शिवालिक पहाड़ियाँ जाती हैं और आउटर हिमालय की टोटल हाइट कितनी होती है ये आपको पता होना चाहिए। तो साढ़े तीन सौ मीटर से लेकर के पंद्रह सौ मीटर तक इसकी टोटल हाइट होती है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर हम बात करते हैं लेसर हिमालय जिसको लघु हिमालय कहा जाता है और जिसमें हमारी धौलाधार पर्वत श्रेणी आ जाती है जो कि कांगड़ा में है। तो अगर हम लेसर हिमालय की बात करें तो इसकी हाइट कितनी है, तो इसकी हाइट आ जाती है बारह सौ मीटर से लेकर के छत्तीस सौ मीटर तक, ये भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद अगर बात की जाए ग्रेटर हिमालयाज़ की जिसमें हमारी पीर पंजाल श्रेणी आ जाती है, तो ग्रेटर हिमालयाज़ की हाइट कितनी है तो वो होती है पंद्रह सौ मीटर से लेकर के पैंसठ सौ मीटर तक, ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। और इनर हिमालयाज़ और ट्रांस हिमालय का मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि इसकी टोटल हाइट कितनी होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए कि इनर हिमालयाज़ और ट्रांस हिमालय में जो है तो जांस्कर रेंज आ, आ जाती है और इसकी हाइट आपको पता होनी चाहिए तीन हज़ार मीटर से लेकर के सात हज़ार या फिर उससे ऊपर जो है तो इसकी हाइट होती है। तो ये कुछ बेसिक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताई, ये सारे के सारे आपको नोट रखने हैं। अब देखो एक क्वेश्चन एग्जाम में बन रहा है, वो भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि Himachal में हमें हिमालय का कितना हिस्सा देखने को मिलता है। तो देखो आपका बिल्कुल नोट रखना है, जो हमारा Himachal Pradesh है वहाँ पर हमें हिमालय का 10.54% हिस्सा देखने को मिलता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बन रहा है तो इसलिए आपको ये नोट रखना है। बाकी देखो अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली टेलीग्राम पे जाना है और at the rate Letsprepare2 search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको Instagram पे जाकर के Letsprepare2together search करना है। अगर कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 160 की अगर बात की जाए, which is the largest natural lake of Himachal Pradesh, तो कौन सी Himachal Pradesh का सबसे बड़े प्राकृतिक झील है? तो वो है रेणुका झील। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। रेणुका झील Himachal Pradesh की लार्जेस्ट नेचुरल लेक है, ये आप सभी को पता होगा। अब रेणुका झील से दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, जैसे यह किस, अ, डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, तो यह कहाँ पर है? तो यह है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में। उसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि रेणुका झील की लेंथ कितनी है, तो इसकी लेंथ भी आपको पता होनी चाहिए 2.5 किलोमीटर। और इसकी आकृति हमें किस की तरह दिखाई देती है, तो देखो रेणुका झील की आकृति हमें सोई हुई स्त्री जैसी दिखाई देती है। तो ये कुछ बेसिक से क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये आपको नोट रखने हैं। अब यहाँ पर हमने देखा लार्जेस्ट नेचुरल लेक, वहीं पर आपसे पूछा जाता है largest man made lake of Himachal Pradesh, यानी कि सबसे बड़ी मानव निर्मित झील या फिर कृत्रिम झील कौन सी है Himachal Pradesh की, तो वो है गोविंद सागर झील, जो कि ऑप्शन बी में देकर के रखी है। अब गोविंद सागर झील से भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। अब क्वेश्चन क्या क्या बनते हैं, जैसे गोविंद सागर झील ये किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी टोटल लेंथ कितनी है, तो इसकी टोटल लेंथ है 88 किलोमीटर। और इसका क्षेत्रफल कितना है, देखो एरिया इसका बहुत बार पूछा जाता है, तो गोविंद सागर झील का जो एरिया है वो है 169 स्क्वायर किलोमीटर। ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है। अच्छा, घड़ासुर झील कहाँ पर है, तो घड़ासुर झील कहाँ पर है आप सभी को पता होगा, ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। पर देखो आपको नोट क्या रखना है, आपको नोट रखना है कि ये चंबा के किस एरिया में है। ओके, तो ये किस एरिया में है, तो ये देवी कोठी के पास स्थित है। कहाँ पर है, देवी कोठी के पास, ये आपको पता होना चाहिए। सात झीलों का समूह किस झील को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है लामा झील को। और लामा झील कहाँ पर है, तो ये भी डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है श्रृंग टिंगू झील ये कहाँ पर है, तो श्रृंग टिंगू झील जो है तो कुल्लू जिले में है। और ये किसके नाम पर इसका नाम पड़ा है, तो ये इसका नाम जो है तो श्रृंग ऋषि के नाम पर पड़ा है, ये भी आपको पता होना चाहिए। नैनसर झील कहाँ पर है, तो ये भी डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। अच्छा, तानू जुब्बल झील, ये तानू जुब्बल झील कहाँ पर है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। क्वेश्चन नंबर 161 की बात की जाए, which is the north western most district of Himachal Pradesh, तो कौन सा Himachal Pradesh का सुदूर उत्तर पश्चिमी जिला है, तो उत्तर पश्चिमी जिला कौन सा है, तो वह है चंबा जिला। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर चंबा की बात की गई है, तो चंबा के बारे में कुछ एक बेसिक से क्वेश्चंस मैं आपको हर बार बताता हूँ, तो आज भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले तारीख़ रियासत चंबा, यह पुस्तक किसने लिखी थी, तो तारीख़ रियासत चंबा यह पुस्तक लिखी थी गरीब खान ने, ये भी आपको पता होना चाहिए। चंबा में ही आप सभी को पता होगा अजीत सिंह मेमोरियल स्थित है, भूरी सिंह म्यूजियम जिसकी स्थापना 1908 में की गई थी, तो वो भी चंबा में ही स्थित है। उसके बाद चंबा में ही चमेरा 1 हो गई, चमेरा 2 हो गई और चमेरा 3, ये हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहाँ पर हैं, तो ये सारे के सारे कहाँ पर हैं, तो ये हैं डिस्ट्रिक्ट चंबा में। और यहाँ पर देखो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, ये जो चमेरा 1 हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इसकी टोटल कैपेसिटी कितनी है, तो इसकी टोटल कैपेसिटी है 540 मेगावाट। और ये जो चमेरा 2 परियोजना है इसकी टोटल कैपेसिटी कितनी है, तो वो है 300 मेगावाट। और ये जो चमेरा 3 परियोजना है इसकी टोटल कैपेसिटी है 198 मेगावाट, यानी कि अप्रॉक्स आप मान सकते हो 200 मेगावाट। तो ये कैपेसिटी भी आपको यहाँ पर नोट रखनी है। अच्छा, चमेरा वन हो गया, चमेरा टू हो गया और चमेरा थ्री परियोजना हो गई। इनको एग्जीक्यूट करने वाली एजेंसी का क्या नाम है, ये मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें। अच्छा, एक क्वेश्चन देख लेते हैं चंबा से, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चंबा में कब और कहाँ पर कृषि आंदोलन हुआ था। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि चंबा में जो है तो भटियात नामक स्थान पर 1896, अठारह सौ छियानवे में जो है तो कृषि आंदोलन हुआ था। ये डेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये डेट्स अक्सर एग्जाम में कंफ्यूज करती हैं, तो ये सारी की सारी आपको यहाँ पर नोट रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 162 है, the river Sutlej enters Mandi district at which place. तो सतलुज नदी मंडी जिले में किस स्थान से प्रवेश करती है? अब देखो सतलुज नदी की बात आई है तो यह मंडी जिले में फिरनू नामक स्थान से प्रवेश करती है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो मैं आपको हर बार बताता हूँ कि Himachal Pradesh में टोटल पाँच नदियाँ बहती हैं। तो जिस तरह यहाँ पर सतलुज नदी का एक क्वेश्चन देखो इस तरह पूछा गया है, उसी प्रकार आपसे जो पांच डिफरेंट टाइप्स की नदियाँ हैं वहाँ पर भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब वो पाँच नदियाँ कौन कौन सी हैं, एक तो आपको पता चल गया सतलुज, उसके बाद कौन सी है, उसके बाद है ब्यास नदी, यमुना नदी, चिनाब नदी, रावी नदी। तो इनसे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे के सारे मैं आपको यहाँ पर सिर्फ इसी वीडियो में बता दूंगा। तो देखो सतलुज नदी का तो आपको पता चल गया कि सतलुज नदी का एक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी फिरनू। अब वहीं पर आपसे पूछा जाता है ब्यास नदी का। तो ब्यास नदी का क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ब्यास नदी से पूछा जाता है कि ब्यास नदी किस स्थान से मंडी डिस्ट्रिक्ट में प्रवेश करती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि ब्यास नदी जो है तो बजौरा नामक स्थान से जो है तो मंडी जिले में प्रवेश करती है। ये तो हमने देखा एक क्वेश्चन ब्यास नदी से। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्यास नदी किस स्थान पर कांगड़ा जिले में प्रवेश करती है। तो कांगड़ा में कहाँ से प्रवेश करती है, तो संधोल नामक जगह से जो है तो ये कांगड़ा में प्रवेश करती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब सतलुज नदी हमने देख ली, ब्यास नदी हमने देख ली, अब टोटल तीन नदियाँ बसती है। तो उन तीन नदियों को भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो यमुना की बात आती है, तो यमुना नदी से क्वेश्चन बनता है कि यमुना नदी किस स्थान पर, यमुना नदी जो है तो किस स्थान पर उत्तराखंड से निकलकर Himachal में प्रवेश करती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो यमुना नदी है वह उत्तराखंड से निकल कर निकल कर जो है तो खोदरी माजरी नामक जगह पर जो है तो Himachal में प्रवेश करती है। और ये यमुना नदी Himachal को कहाँ पर छोड़ती है, तो यह ताजेवाला नामक स्थान पर Himachal को छोड़कर कहाँ पर चली जाती है, तो ये हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में चली जाती है। तो ये भी आपको पता चल गया। अब देखो यहाँ पर हमने यमुना देख ली, ब्यास नदी देख ली और सतलुज नदी देख ली। तो हमारे पास बच गई एक तो चिनाब नदी और एक बच गई रावी नदी। तो इनके बारे में भी हम यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो चिनाब नदी से क्वेश्चन पूछा जाता है कि चिनाब नदी लाहौल से निकलकर किस स्थान पर चंबा में प्रवेश करती है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो चिनाब नदी है वह लाहौल से निकलकर चंबा के भुजिंद नामक स्थान पर प्रवेश करती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और बहुत बार एग्जाम में बनता है। वहीं पर आपसे चिनाब नदी का दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यह कहाँ पर कहाँ पर जो है तो चंबा को छोड़कर कश्मीर में प्रवेश करती है, यानी कि जम्मू कश्मीर में प्रवेश करती है। तो देखो ये जो चिनाब नदी है ये संसारी नाला, संसारी नाला से छोड़कर जो है तो कहाँ पर प्रवेश कर जाती है, तो यह जम्मू कश्मीर में प्रवेश कर जाती है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको यहाँ पर बताए, ये आपको नोट रखने हैं। रावी नदी का भी देख लेते हैं। तो रावी नदी से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि रावी नदी किस स्थान पर चंबा को छोड़कर जम्मू कश्मीर में मिलती है। तो देखो ये भी आपको पता होना चाहिए कि जो रावी नदी है वह खैरी नामक स्थान पर चंबा को छोड़कर जम्मू कश्मीर में मिल जाती है। तो ये मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पर बताए। I hope questions आपको समझ में आ गया होगा।
अगले क्वेश्चन की बात करें। बाकी देखो, अगर आपको हमारी वीडियोज़ सच में हेल्पफुल लगती हैं तो ज़रूर से वीडियोज़ को लाइक कर दिया करो और अपने भाई बहनों और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से हमारी वीडियोज़ को शेयर करा करो। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 163 है। Who was the ruler of Kangra when Firoz Shah Tughlaq besieged the Nagarkot fort? तो जब फिरोज शाह तुगलक ने नगरकोट किले की घेराबंदी की थी तब कांगड़ा का शासक कौन था? अब देखो, ये सीक्वेंस मैं आपको हर बार बताता हूँ कि सबसे पहले कौन जो है तो आया था, किसने जो है तो आक्रमण किया था कांगड़ा किले पर, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया। तो ये सीक्वेंस मैं आपको हर बार बताता हूँ। I hope ये भी क्वेश्चन आपका सही हुआ होगा एग्जाम में। तो जब फिरोज शाह तुगलक, देखो फिरोज शाह तुगलक की यहाँ पे बात की गई है, तो फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा किले पर जो है तो आक्रमण किया था 1365 में। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था रूपचंद, जो कि ऑप्शन ए में देकर के रखा है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो वो सीक्वेंस है जो मैं आपको हर बार बताता हूँ, वो मैं आपको यहाँ पर आज भी बता देता हूँ, तो वो भी आपने ध्यान में रखना है। तो देखो सबसे पहले कांगड़ा पर आक्रमण किया था महमूद गजनवी ने। किसने किया था? महमूद गजनवी ने। और कब किया था? तो 1009 में उसने जो है तो कांगड़ा पर आक्रमण किया था और यह उसका जो है तो चौथे, चौथा अभियान था, ये भी आपको पता होना चाहिए। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था जगदीश चंद्र। उसके बाद, उसके बाद जो है तो कांगड़ा किले पर आक्रमण किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है तो कांगड़ा पर आक्रमण किया था और उसने कांगड़ा पर आक्रमण थर्टीन थर्टी सेवन, तेरह सौ सैंतीस में किया था। और उस समय जो है तो कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था पृथ्वी चंद। और लास्ट में जो है तो फिरोज शाह तुगलक ने आक्रमण किया था, कब किया था? 1365 में। और इस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था रूपचंद। तो ये सीक्वेंस मैं आपको हर बार बताता हूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में बनता है, जिस तरह यहाँ पर पूछा गया है। ओके, अच्छा यहाँ पर भी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन ये है कि कांगड़ा किले पर अब तक किस किस ने जो है तो कब्जा किया था, किस किस ने उसको अपने कंट्रोल में लिया था। देखो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, मैं यहाँ पर कांगड़ा फोर्ट यानी कि कांगड़ा किले की बात कर रहा हूँ, मैं कांगड़ा शहर की बात नहीं कर रहा कि कांगड़ा शहर को, अ, किसने लूटपाट मचाई थी, कांगड़ा शहर में किसने घेरा डाला था, वो मैं यहाँ पर बात नहीं कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ कांगड़ा फोर्ट की। कांगड़ा फोर्ट को अब तक कितने, किस किसने जो है तो अपने कंट्रोल में कर दिया था, वो आप नीचे उन शासकों के नाम आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 164 है। In which year Maharaja Ranjit Singh fully annexed the territory of Datarpur? तो किस वर्ष में महाराजा रंजीत सिंह ने दतारपुर प्रांत को पूर्ण रूप से संलग्न किया था, यानी कि अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया था? तो 1818 में जो है तो महाराजा रंजीत सिंह ने ये जो दतारपुर रियासत थी उसको अपने कंट्रोल में ले लिया था। अब देखो जिस तरह यहाँ पर महाराजा रंजीत सिंह से क्वेश्चन बना है कि दतारपुर रियासत को उन्होंने अपने कंट्रोल में कब लिया था, उसी प्रकार देखो हमीरपुर बोर्ड के एग्जाम में तीन क्वेश्चन बन चुके हैं। अब वो तीन क्वेश्चन क्या क्या बन चुके हैं वो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर बना हुआ है कि सिब्बा, सिब्बा से यहाँ पर बना हुआ है कि महाराजा रंजीत सिंह ने सिब्बा को अपने कंट्रोल में कब किया था। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन बना हुआ है कि महाराजा रंजीत सिंह ने मंडी पर हमला कब किया था। और तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर बना हुआ है कि महाराजा रंजीत सिंह ने गुलेर पर हमला कब किया था। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट्स भी आपको नोट रखने हैं। अब देखो आने वाले एग्जाम्स में यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, जिस तरह यहाँ पर दतारपुर से एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है उसी प्रकार, प्रकार आपसे सिब्बा से पूछा जा सकता है, मंडी से पूछा जा सकता है और गुलेर से पूछा जा सकता है। तो देखो सिब्बा की अगर बात की जाए तो महाराजा रंजीत सिंह ने जो है तो सिब्बा पर अपना अधिकार कब कर, कर लिया था? तो 1809 में उन्होंने सिब्बा पर अपना अधिकार कर लिया था। ये डेट आपको नोट रखनी है। उसके बाद मंडी का पूछा जाता है कि महाराजा रंजीत सिंह ने मंडी पर कब हमला किया था? तो अठारह सौ उनतालीस में उन्होंने मंडी पर हमला किया था। उसके बाद गुलेर का आपसे पूछा जाता है कि महाराजा रंजीत सिंह ने गुलेर पर कब हमला किया था? तो 1813 में उन्होंने गुलेर पर हमला किया था। ये डेट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में बनती हैं। आने वाले एग्जाम्स में आपसे डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पर बिल्कुल नोट रखने हैं। अच्छा, यहाँ से भी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन ये है कि लाहौर की संधि, लाहौर की संधि कब हुई थी, किस किस के बीच में हुई थी, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगला क्वेश्चन, सो क्वेश्चन नंबर हमारा 165 है, who was the last ruler of Bhagat princely state. तो भगाट राजसी राज्य का अंतिम शासक कौन था? अब देखो यहाँ पर भगाट प्रिंसली स्टेट की बात की गई है और अंतिम शासक यहाँ पर आपसे पूछा गया है। अब देखो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि भगाट प्रिंसली स्टेट इसका संस्थापक कौन था, यानी कि पहला राजा कौन था जिसने इसकी स्थापना की थी, तो वो कौन था जो, तो वो था बसंतपाल। कौन था? बसंतपाल। और इसी को कई बार जो है तो हरिचंद पाल भी कहा जाता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर पूछा गया है अंतिम शासक, तो अंतिम शासक कौन था, तो वो था राणा दुर्गा सिंह। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और राणा दुर्गा सिंह, इनका टाइम पीरियड भी आपको पता होना चाहिए, 1911 से लेकर के 1948 तक इनका टाइम पीरियड है। अब देखो राणा दुर्गा सिंह से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सोलन दरबार लगा था, तो सोलन दरबार कब लगा था? 26 जनवरी 1948। ये डेट्स भी आपको नोट रखनी है। तो सोलन दरबार को जब Himachal, सोलन दरबार में जब Himachal Pradesh का नामकरण किया जाना था तो इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे सोलन दरबार की? तो सोलन दरबार की अध्यक्षता उस समय जो है तो दुर्गा सिंह ही कर रहे थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर हमने देख लिया भगाट राशि राज्य। अब यहीं पर आपसे पूछा जाता है भागल, भागल रियासती राज्य की स्थापना किसने की थी, उसके अंतिम शासक कौन थे, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो भागल रियासत इसकी स्थापना किसने की थी, इसकी स्थापना की थी अजय देव ने। और राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी, तो राजधानी जो है तो इनकी अर्की में स्थापित की गई थी। और कई बार आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि अर्की चित्रकला शैली यह किस रियासत में फली फूली थी, तो अर्की चित्रकला शैली भागल रियासत में ही फली फूली थी, तो ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अब ये तो हमने देखा भागल रियासत के जो संस्थापक थे वो थे अजय देव, और भागल रियासत के अंतिम शासक कौन थे, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो अंतिम शासक थे राजेंद्र सिंह। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बता दिए, ये भी आपको पता होने चाहिए। अच्छा, यहाँ से भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, कुनिहार, कुनिहार राज्य की स्थापना किसने की थी, कब की थी, राजधानी कहाँ पर स्थापित की थी और इसके अंतिम शासक कौन थे, ये सारा का सारा आप नीचे कमेंट्स में बताओ। देखो मैं आपको हर बार बोलता हूँ कि अगर आपको नहीं भी आता है तब भी आपने क्या करना है, आपने बुक खोलनी है या फिर गूगल पे जाना है और सर्च करने आकर के इस वीडियो में नीचे कमेंट करना है। मैं आपको हर बार बोलता हूँ कमेंट करने से आपका ही फायदा है, जो चीज़ आप कमेंट कर देते हो वो चीज़ आप कभी भूलते नहीं हो, तो मेक श्योर कमेंट ज़रूर करें। क्वेश्चन नंबर हमारा 166 है, Bilaspur town in Himachal was founded by which ruler. तो Himachal Pradesh में बिलासपुर शहर की स्थापना किसने की थी? अब देखो यहाँ पर टाउन पूछा गया है, यानी कि शहर पूछा गया है। तो शहर की स्थापना की थी दीपचंद चंदेल ने, और कब की थी? 1654, सोलह सौ चौवन में जो है तो दीपचंद चंदेल ने बिलासपुर शहर की स्थापना की थी। और ये दीपचंद चंदेल, इन्होंने ही जो है तो बिलासपुर में धौलरा महल का भी निर्माण करवाया था, ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अब देखो ये तो हमने देख लिया दीपचंद, जो कि जिन्होंने बिलासपुर टाउन यानी कि बिलासपुर शहर की स्थापना की थी। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि बिलासपुर रियासत की स्थापना किसने की थी? तो ये भी आपको पता होना चाहिए, बिलासपुर रियासत की स्थापना वीरचंद चंदेल ने की थी और कब की थी? लगभग नौ सौ ईस्वी के पास जो है तो इन्होंने बिलासपुर रियासत की स्थापना की थी। और उसके बाद जो है तो इन्होंने इन्होंने ही देखो नैना देवी मंदिर भी बनाया था और नैना देवी को ही इन्होंने अपनी राजधानी भी बनाया था, तो ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अच्छा, बिलासपुर की जब भी बात आती है तो बिलासपुर में जो है तो सात पहाड़ियाँ हैं, सात धार हैं। क्या है? सात धार। इसलिए जो है तो कई बार बिलासपुर को क्या कहा जाता है? बिलासपुर को जो है सतधार भी कहा जाता है, तो ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। तो वो बिलासपुर में सात धारें कौन कौन सी हैं वो भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। तो बिलासपुर में सबसे पहले तो आ जाती है नैना देवी धार, उसके बाद आ जाती है कोट धार, उसके बाद आ जाती है झंझियार धार, उसके बाद त्यून धार, उसके बाद बंदला धार, उसके बाद रतनपुर धार और लास्ट में आती है बहादुरपुर धार। तो ये कुछ बेसिक और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपको यहाँ पर पता होने चाहिए। अब देखो एक क्वेश्चन पूछा गया था, अब ये तो आप सभी को पता है कि एशिया का सबसे बड़ा ट्राउट फिश फार्म कहाँ पर है, तो वो है देवली में। कहाँ पर है? देवली में। देवली कहाँ पर पड़ता है? तो यह डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में पड़ता है। और यहीं पर आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि देवली किस नदी किनारे स्थित है, तो यह अली खड़ के किनारे स्थित है। अब देखो क्वेश्चन ना तो ये पूछा गया था और ना ही ये पूछा गया था। क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि एशिया का सबसे बड़ा ट्राउट फिश फार्म जो कि देवली में स्थित है उसकी स्थापना कब की गई थी? तो देखो स्थापना भी आपको पता होना चाहिए, देवली फिश फार्म की स्थापना 1962, उन्नीस सौ बासठ में की गई थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है और बहुत बार एग्जाम में बनता है, तो ये भी आपको यहाँ पर नोट रखना है। अच्छा देखो मैंने आपको यहाँ पर बिलासपुर का बताया कि बिलासपुर में टोटल कितनी धारें हैं, तो वो हैं सात। इसी प्रकार शिमला में भी कुछ धारें हैं, तो शिमला में टोटल कितनी धारें हैं वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगर आपको उनके नाम भी आते हैं तब भी आप नीचे कमेंट्स कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, सो क्वेश्चन नंबर हमारा 167 है, who was the first to give call for the creation of separate hill state in 1946? तो 1946 में अलग पहाड़ी राज्य के निर्माण का आह्वान करने वाले प्रथम कौन थे? तो वो थे ठाकुर हजारा सिंह। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि स्वतंत्रता के बाद भारतीय संघ में विलय करने वाली वाला जो है तो पहला पहाड़ी राज्य कौन सा था? तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि स्वतंत्रता के बाद भारतीय संघ में विलय करने वाला पहला पहाड़ी राज्य था ठियोग। ठियोग जो है तो पहला पहाड़ी राज्य था, और ये भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। तो देखो गाइस ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में हमें टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो में। Till then take care.